हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सुनील और आप सभी का eduplant में स्वागत है। आज मैं kvs interview से रिलेटेड उन गलतियों या कमियों के बारे में बात करने जा रहा हूं जिसकी वजह से एक कैंडिडेट को रिजेक्शन फेस करना पड़ सकता है। तो वो सात कारण मैं आपको फटाफट से बता देता हूं। फर्स्ट, डोंट लाई, झूठ ना बोले। पैनल में बैठे लोग पकड़ लेते हैं कि आप झूठ बोल रहे हो और आपकी विश्वसनीयता कम हो जाती है। सेकंड है सुपरफ्लुअस आंसर, बहुत बढ़ा चढ़ाकर अनावश्यक इररिलेवेंट आंसर ना दें। जितना पूछा जाए उतना ही बोलें, वे आपके, अ, लंबे चौड़े बातों से इरिटेट हो जाएंगे। अगर बिना मतलब के लंबे चौड़े आंसर आपने दिए तो ये भी एक रिजेक्शन का कारण बन सकता है। Don't be arrogant. Third, अपनी बातों को रखो पर इंटरव्यूअर्स का जो क्रिटिसिज्म होता है उसको स्वीकार करने का भी आप बॉडी लैंग्वेज शो करिए। Be polite, show respect to others point of view. ऐसा भूल के भी शो नहीं होना चाहिए कि आप ही हंड्रेड परसेंट करेक्ट हैं, आपको ही हंड्रेड परसेंट पता है और बाकी लोग आपसे पीछे हैं। आप अपनी विनम्रता दिखाइए। फोर्थ इज जो क्वेश्चन से रिलेटेड है, अगर आपको क्वेश्चन पूछा जाता है आप किसी भी स्टेट या राज्य में काम करने को तैयार हैं, तो इसका जवाब सिर्फ हाँ ही नहीं बल्कि त्वरित भी होना चाहिए। तुरंत आपको जवाब देना है हाँ। सोच में पड़ गए या उत्तर देने में देरी कर दिए तो आपको रिजेक्शन की तरफ ये बात ले जाएगी। पांचवा है get up and body language. आपका ड्रेस, आपकी बॉडी लैंग्वेज और चेहरे का हाव भाव एक सधे, विनम्र, प्रोफेशनल, नॉलेजेबल, डिसेंट टीचर की तरह होने चाहिए। दिमाग में एक ही बात रखें कि आप एक सम्मानित शिक्षक हैं, बस फिर आपका, फिर अपने आप ही आपका ड्रेस सिलेक्शन, बॉडी लैंग्वेज, बोलने का तरीका, हाव भाव सब सही स्ट्राइक होगा। छठी बात है shallow knowledge of subject, pedagogy and KVS. आपके विषय पर, आपके पेडागोगी से संबंधित और kvs से संबंधित कम जानकारी आपके पास होना। आपको अपने सब्जेक्ट कंटेंट की अच्छी तैयारी करके जाना है। पेडागोगी से रिलेटेड जितने भी टेक्निकल वर्ड्स हैं, इनोवेशंस इन एजुकेशन है, ये सारे तैयार करके जाना है। साथ ही kvs से रिलेटेड जितने भी फैक्ट्स हैं उसको याद करके जाना है। अगर आपकी जानकारी ऊपरी सतह की लगी, सुपरफिशियल लगी, शैलो लगी, तो उनको ऐसा लगेगा कि आपको नॉलेज की कमी है और इस वजह से आप रिजेक्शन फेस कर सकते हो।
Seventh is too weak in English, अंग्रेजी में बहुत कमजोर। उनको ऐसे टीचर चाहिए जो इंग्लिश लैंग्वेज में ठीक हों, क्योंकि kvs के टीचर इंडिया के हर कोने में पढ़ाने के लायक होने चाहिए, जिसके लिए इंग्लिश आना आवश्यक है। यदि आपकी इंग्लिश अच्छी नहीं है तो इसे सुधार लें, अन्यथा रिजेक्शन फेस करना पड़ सकता है। वहीं अगर आपकी इंग्लिश कम्युनिकेशन भी दमदार है तो यकीन मानिए आपके kvs में सिलेक्शन को कोई भी रोक नहीं सकता। All the best.